नवाबो के शहर लखनो को आज पिये मखिलेश यादव ने एक सौगात दी आज लखनो में मेट्रो की शुरुवात हो गई ट्रैक पर आज लखनो मेट्रो ने अपना ट्रायल रन पूरा किया कारिकरम स्थल पर स्थिये मखिलेश और मुलायम सिंग ने दीब जला कर उदखाटन किया कारिकरम में एस पी चीफ मुलायम सिंग यादव, डिमपल यादव, अरपणा यादव, शिवपाल यादव, आजम खां, सियम अखिलेश यादव की कैबिनेट के कई मंत्री और समाजवादी पार्टी के कारिकरता मौजूद रहे सियम अखिलेश ने इस मौके पर मेट्रो से जुड़े सब ही लोगों को धन्यवाद दिया और कहा कि वो आज नहीं, बेलकि जनता के साथ मेट्रो की सवारी करेंगे वही मुलायम सिंग ने कहा कि आज का दन उत्तर प्रदेश के लिए एतिहासिक है उन्होंने मेट्रो का काम समय से पूरा करने के लिए सभी अधिकारियों और अखिलेश को बधाई दी मुलायम ने कहा कि कोई नहीं कह सकता कि उत्तर प्रदेश में काम नहीं हुआ मुख्यमंत्री के कामों की हर तरफ तारीफ होती है आपको बता दें कि लखनो मेट्रो पहले दिन ट्रांसपोर्ट नगर से सिंगार नगर स्टेशन के बीच दोड़ेगी लखनो मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन यानि LMRC ने महस दो साल दो महिने में मेट्रो को ट्रैक पर उतारने की मिसाल पेश की है मेट्रो को ट्रैक पर उतारने से पहले LMRC और कोच बनाने वाली अल्स्टॉम कमपनी के इंजीनियर्स ने दस दिन तक कोचों का स्टैटिक और डैनमिक ट्राइल किया इसमें कोच के फीचर्स के अलावा ब्रेकिंग सिस्टम, बैक अप, कंट्रोल रूम से एक कनेक्टिविटी जट के लेने की जाच की गई सोवर को प्री ट्राइल सफल होने के बाद एलिवेटिड रूट पर मेट्रो के ट्राइल की अनुमती मिल चुकी थी LMRC की माने तो अगले साल 26 मार्च से मेट्रो कमर्शिल रन के लिए तयार हो जाएगी पहला कमर्शिल रन नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के 8.5 किलोमीटर लंबे प्रात्निक संक्षन यारि ट्रांसपोर्ट नगर से 4 बाग मेट्रो स्टेशन पर होगा यही तेजी आगे की प्रोजेक्ट में भी बनाई रखी जाएगी LMRC पूरे शहर में मेट्रो का नेट्वर्क बिछाने पर काम कर रहा है LMRC की योजना है कि 2050 तक पूरे शहर के अलग-अलग अलाकों को मेट्रो रूट से जोड़ दिया जाए